नमस्कार, जय हिंद साथियों। एक तरफ ssc gd की परीक्षा 14 फरवरी को समाप्त हुई, जिसके बाद छात्रों को रिजल्ट और आंसर की का इंतजार है, और वहीं दूसरे तरफ कई छात्रों के द्वारा ssc gd परीक्षा को लेकर आरोप लगाए जा रहे हैं कि परीक्षा में धांधली हुई है। तो परीक्षा में छात्रों के द्वारा क्या आरोप लगाया जा रहा है और क्यों, क्या धांधली हुई है, सारा कुछ बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, इसमें छात्रों की तरफ से ये आरोप लगाया जा रहा है कि जब परीक्षा शुरू हुई उसमें कुछ ऐसे छात्र थे जिनके पास सारा डॉक्यूमेंट्स था, लेकिन फिर भी वो उनको परीक्षा में एंट्री नहीं मिली, एग्जाम हॉल में जाने नहीं दिया गया, उनकी परीक्षा छूट गई। और वहीं दूसरी तरफ जिनका एग्ज़ाम हो चुका है उन छात्रों की तरफ से आरोप लगाया जा रहा है कि उनके शिफ्ट में जो क्वेश्चन आए थे वो बहुत ज़्यादा हार्ड थे दूसरे शिफ्ट की अपेक्षा। तो उन छात्रों की मांग है कि अ, या तो उनके मार्क्स बढ़ाए जाएं नॉर्मलाइजेशन में, या फिर एग्ज़ाम को दोबारा कराया जाए। एग्ज़ाम को दोबारा कराने की मांग कई छात्रों की थी पहले से ही, जिन छात्रों ने फॉर्म नहीं भरा था उनके लिए भी, क्योंकि, अ, जब ऑनलाइन हो रहा था तो उस समय, अ, लास्ट वीक में सर्वर डाउन हो गया, जिसके कारण से लाखों छात्र फॉर्म ही नहीं भर सके। तो यही सब यहाँ पर छात्रों की तरफ से आरोप लगाया जा रहा है। बाकी रिजल्ट तो है अप्रैल, अप्रैल के महीने में आएगा। परीक्षा की, अ, दोपहर से, अ।